Hello everyone, I am your teacher for this question. Let me explain this question to you now. Use Euclid division, find the HCF of 135 and 225. यहाँ पे देखिए आपको Euclid division यूज़ करना है और यहाँ पे एच सी एफ फाइंड करना है 135 का एंड 225 का। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले आपको जो गिवन है 135 एंड सेकंड डिजिट आपके यहाँ पे 225, ये आपको यहाँ पे गिवन है। तो देखिए आपका जो Euclid division लेमा होता है आपका, ये कहता है आपका Euclid division, ये आपका होता है देखिए यहाँ पे a is equal to B Q plus R. अब देखिए यहाँ पे वेयर यहाँ पे आपका a is equal to होता है dividend, a is equal to हमारा डिविडेंड होता है, r is equal to हमारा होता है यहाँ पे remainder and b is equal to यहाँ पे आपका होता है divisor and q is equal to यहाँ पे आपका होता है क्वोशेंट। तो ये आपका यहाँ पे सभी क्लियर हो जाती है जो आपकी हमने यहाँ पे टर्म्स यूज की है। तो सो इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे देखिए आपकी जो 225 है वो ग्रेटर है 135 से, तब यहाँ पे आपका हो जाएगा, यहाँ से आपका ये इम्प्लाइज हो जाएगा 225 आपका इक्वल हो जाएगा 135 इंटू वन यदि मैं करता हूँ प्लस जो मेरा रिमाइंडर यहाँ पे बचेगा वो बचेगा 90, तब ये आपका किसके इक्वल हो जाएगा 225 के। यही आपका Euclid division लेमा होता है। तो यहाँ पे क्या होगा देखिए नेक्स्ट आपका यहाँ पे देखिए रिमाइंडर आपका remainder r does not equal to zero, ये जीरो के इक्वल नहीं है, तो अगेन हम यहाँ पे करेंगे तब आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए ये आपका 90 हो जाएगा, ये आपका यहाँ पे जो ए की वैल्यू हो जाएगी यहाँ पे ए की वैल्यू आपकी 135 हो जाएगी एंड बी की वैल्यू आपकी यहाँ पे 90 हो जाएगी। तो देखिए यहाँ पे 90 इंटू वन कराएंगे प्लस 45 हमारा हो जाएगा और ये आपका इक्वल हो जाएगा किसके 135 के इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए here r is equal to 45 जो कि आपका जीरो के इक्वल नहीं है, तो इस, इस लेमा को फिर से हम रिपीट करेंगे। तब देखिए यहाँ पे जो ए की वैल्यू हो जाएगी वो 90 हो जाएगी एंड जो बी की वैल्यू हो जाएगी आपकी वो आपकी यहाँ पे कितनी हो जाएगी 45 हो जाएगी। तो 45 इंटू टू नाइन्टी हो जाएगा प्लस जीरो आपका रिमाइंडर हो जाएगा। तो ये आपका यहाँ पे R is equal to zero आ जाएगा। सो स्टॉप, यहाँ पे हम क्या करेंगे, स्टॉप दी प्रोसेस, यहाँ पे हम क्या कर देंगे, इसको, इस प्रोसीजर को स्टॉप कर देंगे, स्टॉप दी प्रोसीजर। सो यहाँ पे जो एच सी एफ हो जाएगा इज, ये आपका जो 45 आया आपका यहाँ पे, ये आपका एच सी एफ हो जाएगा। सो एच सी एफ इज 45, हेंस आंसर यहाँ पे आपका हो जाएगा, hence HCF of 135 and 225 is 45. I hope you understood the explanation. Thank you.